नमस्कार आज हम बनाने जा रहे हैं स्वादिश नारियल की वर्फी बिल्कुल हलवाई जैसी बिल्कुल आसान तरीके से ये बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी एक बार पना के जरूर देखें तो आई येम बनाते हैं मैंने इसके लिए 300 ग्राम नारियल का बुरादा लिया है 200 ग् टाहिए मैंने पिसी चीन इखें लिए तो आई येम बनाते हैं कडाई में फोड़ा गी डाल देंगे ताकि मावा सेके तो नीचे तलवे में न चाटे अधिए। यह मैंने घर्मे बनाया है आप भी चाहें तो घर्मे बना सकते हैं मेरे वीडियो के डिस्कॉप्चन में जा करके देख सकते हैं यह हमारा मावा सिख गया है देखिए पुरी तरह से शिख गया है अब हम इसके अंदर नारील का पुरादा डाल देंगे इसको चितरे मिक्स कर देंगे आपको इस तरह से मिक्स करना है जब तक यह पूरा बुल ना जाए दोनु चीज यह देखिए हमारा यह मिक्स हो गया है अब हम इसके अंदर चिनी डाल देंगे अब हम इसके अंदर एक कब डूद डालेंगे मैंने दूद में केसर डाल रखी है आप चाहे तो आप भी साधा भी ले सकते हैं या केसर वाला दूद भी ले सकते हैं अब हमारा पेस्ट तयार हो गया है जमने के लिए अब हम इसे ट्रे में निकाल देंगे यह मैंने त्रे घी लगा के तयार कर लिए अब हम इसके अंदर हमारा यह नारी रुख़ी बर्फी का आप चाहे तो इसके अंदर इलाइजी पाउडर भी डाल सकते हैं यह देखिए मैंने इसे ट्रे में निकाल दिया है अब हम इसे धीरे-धीरे इसके चमच की सायता से इसे फैला देंगे यह मैंने चमच में गी लगा के चमच से चारो तरफ फैला दिया है इसे आप मोटी पतली जैसी रखना चाहे वैसे रख सकते हैं अब हम इसके उपर चांदी का वक लगा देंगे मैंने चांदी का वक लगा दिया है आप चाहे तो इसमें ड्राइफूट भी लगा सकते हैं वो चीनी मैंने कम ली थी आप चाहे तो ज्यादा भी ले सकते हैं अब हम इसे जमने के लिए लगबग 5-6 गंटे के लिए रख देंगे लगबग 7 गंटे हो गए हैं और यह हमारी नारियल की वर्फी पूरी तरह से जम के तयार हो गई है अब हम इसके पीसस काटेंगे आप चोटे बड़े जैसे चाहें जैसे काट सकते हैं कोई और शेप में काटना चाहें तो उसमें भी काट सकते हैं आपकी जैसे इच्छा हो इसे कर सकते हैं अब हम इससे प्लेट में साफ करेंगे देखिए हमारे पीस अब हम इसे प्लेट में साफ करेंगे यह हमारी बर्फी बनके तयार हो गई है अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्स्राइब करें